आने वाले माह में आईपीएल होने की वजह से सट्टा बाजार अभी से गति पकड़ रहा है। कोरोना काल रहा हो या फिर सामान्य जीवन, सट्टा बाजारी में कभी गिरावट नहीं देखने को प्राप्त हुई। ऐसे में हमारे संवाददाता ने इस जटिल विषय पर पुलिस निरीक्षक विश्वनाथ पानसरे से सीधा संवाद किया। पानसरे ने कहा कि उनके गोंदिया जिला में तबादला होने के पश्चात गोंदिया में सट्टा बाजारी में अंकुश लगा है। पानसरे ने यह भी उल्लेख किया है कि उनकी नज़र पंजीकृत सट्टा बाजारी पर भी है और किसी भी प्रकार की छूट किसी भी सट्टा खिलाने वाले को या सट्टा खेलने वाले को नहीं दी जाएगी। क्रिकेट मैच में सट्टा लगाने वाले लोग आने वाले महीनों का इंतजार बेसब्री से कर रहे हैं। सूत्रों की जानकारी प्राप्त हुई है कि इस सट्टा बाजारी के नशे के चलते समृद्ध घर के 16 से 18 वर्ष के बच्चे दिशाहीन हो रहे हैं और जिसका प्रचुर फायदा सट्टा खिलाने वाले उठा रहे हैं। पालकों का समय व्यापार एवं दैनिक कार्य में व्यतीत होता है और वह अपने बच्चों की गतिविधियों पर ध्यान नहीं दे पाते हैं, जिसके चलते कई बच्चे अपने लक्ष्य से दिशाहीन हो जाते हैं और सट्टा खिलाने वाले के चंगुल में फंस जाते हैं। पुलिस का मुस्तैद बंदोबस्त नहीं रहने की वजह से सट्टा खिलाने वाले को इसका भरपूर फायदा मिलता है और बाद में बच्चे सट्टा वालों का भुगतान नहीं करने के कारण गलत कदम उठाते हैं और पालकों को जिंदगी भर इसका अफसोस रहता है। पुलिस अधीक्षक पानसरे ने आश्वासन दिया है कि सट्टा बाजार की किसी गतिविधियों को हल्के में नहीं लिया जाएगा और सट्टा खिलाने वालों पर और सट्टा खेलने वाले पर कठोर कार्रवाई की जाएगी। गोंदिया जिला पुलिस अधीक्षक विश्वा पानसरे ने जनता से इस विषय में जागृत रहने को कहा है और अगर किसी को इस विषय में पुलिस को जानकारी देना है तो वह पुलिस इंस्पेक्टर बबन आहवाड़ और पुलिस होम डीवाईएसपी ठोसरे को भी दे सकते हैं। जानकारी देने वाले का नाम गोपनीय रखा जाएगा। गोंदिया से INBCN NEWS के लिए अभिषेक भटनागर के साथ हर्षद चूटे की रिपोर्ट।